नमस्कार मुरी प्यारी विश्यों स्वागत से आपके अपने विडियो के मादम से मुलूग क्लास्टुविल हिंदी इलेक्टिव के अंतराल बुक के सभी सेटर का जो मोस्ट भीवियाई MC की उपरसने है उसको देखने वाले हैं और इतना करने के बाद आपका पूरा अंतरा सब्जेक्ट की त्यारी करवाए जा रही है तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस जरूर किज़ेगा और इस वीडियो को जितना हो सके दोस्तों में भी सेर जरूर किज़ेगा तो शली शुरू करते हैं और एक करके सारे को यहां पे हम लोग डिसकस करते हुए आग आँ आध करने का आपको ट्रीक बताऊंगा ठीक है तो देखें उसी से रिलेटेट पहला कुशन है कि सूर्दास के जोपड़ी के रसनाकार प्रेहम्शंद है और एक इसका करेक्ट अन्तरोगा प्रेहम्शंद उसके बाद दिखें अगला क्या है कि सुर्दास की जोपड़ कि सूर्दास का अंस है तो यह जो शेप्टर आपका सूर्दास के जोपड़ी यह आपका रंग भूमी का एक अंस है ऑप्शन नमर दूस का करेक्ट अंतरोगा रंग भूमी उसके बाद देखे अगला कुछन आपका क्या है कि प्रेमशन उर्दू में किस नाम से लिखते थे प्रेमशन उर्दू में नवाब राय के नाम से लिखते थे उप्शन नमर तीनिस का करेक्ट अंतरोगा नवाब राय उसके बाद देखे अगला कुछन आपका क्या है कि सूर्दास कोन था तो इस कहानी में आपका सूर्दास एक अंधा भिखारी है उप्शन नमर तीनिस का करेक्ट इस के बाद देखें अगला कोड़ों का कए सुर्दास किस अंग से दिव्यांग vendor आ new कि चालदास अपने अंधेपन से ज्यादा वहीर को जगदर की किस वहवार से आहद था तो सूरदास अपने अंदे पंत से ज़ादा वेर और जगदर का जो उसके परती अपमान और उनकी इरसीय की जो भावना था उससे ज़ादा आहद था तो इस question का correct answer का option नमर एक अफमान और उरून की इर्षिया से उसके बाद देखे अगला question आपका क्या है कि जगदर सूर्दास से इर्षिया क्यों करता था तो जगदर सूर्दास से इर्षिया इसलिए करता था क्योंकि सूर्दास अंदा होते वे भी चेहन से रहता है साथ ही स सूर्दास से जलन की भावना रहता था तो इस question का correct answer का option नमर1 उपर्योक्त सभी उसके बाद देखे अगला question आपका क्या है कि सूभागी किसके पतनी तो पतनी थी। तो सूभागी वेरो की पतनी थी Option उसके बाद देखे अगला कोश्चन आपका क्या है कि सुभागी वहरों से डर कर रात वर कहां शिपकर वेटी थी तो अभी बताएं सुर्दास की जोपड़ी में शिपकर वेटी थी और सुर्दास की जोपड़ी में उसके बाद देखे अगला कोश्चन आपका क्या है कि अपने पती की मार से बजने के लिए उसके बाद देखे अगला कुछन आपका क्या है कि किसके हस्तत छेफ से वेरो सुभागी की पिटाई नहीं कर पाता है तो सुर्दास के हस्तत छेफ से अनिके सुर्दास यहाँ पे सुभागी को बचा लेते हैं सुर्दास के हस्तत छेफ स वेरो सुभागी की पिटाई नहीं कर पाता है, उप्सन नमर तिनीस का करेक्ट अंतरोगा सूर्दास, उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि वेरो को सूर्दास के खिलाब उसकाने और भटकाने में किसकी भूमी क्या थी, अनिके सूर्दास के खिलाब वेरो को कुण उसका आता और भटकाता है, तो ये आपका, ये जगधर उसका आता है, उप्सन नमर एक किसका करेक्ट अंतरोगा जगधर, उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि जगधर किसका खौमसा लगाता था, खौमसा का मतलब वो छोटा सा दुगांटी के ठैला टाइप का, तो जगधर किसका खौमसा लगाता था, तो ये आपका मेठाई का खौमसा लगाता था, उप्सन नमर दूइसका करेक्ट अंतरोगा मेठाई, उसके बाद देखे, अगला कॉशन आपका कहा है, कि वहरो की सूर्दास से दुस्मनी क्यों हो भी, तो वहरो की सूर्दास से इसलिए दुस्मनी होती है, क्योंकि वहरो जो अपनी पत्नी को मार पीट कर रहा था, सुभागी का, तो वहाँ पर सुभागी को बसा लेता है, अनिकी इन दोनों के भी इसमें हस्तस छेप करता है ठीक है तो इस बज़े से आपका वेरो की सुर्दास से दुस्मनी हो जाता है तो इस कोशन का करेक्ट अंतुर का ओप्शन नमर दो सुर्दास का सुभागी को सरम देना अनिकी बसा लेते अपने जोपड़ी में उसे सरम दे अगला कुशन आपका कहा है कि जोपड़ी के आसपास सन्नाटा च्हा जाने का क्या कारण था तो जोपड़ी के आसपास सन्नाटा च्हा जाने के कारण था क्यूंकि सुर्दास की जोपड़ी को वेरो ने जला दिया था इस मुझ से तो इस कोशन का करेक्ट अंतुरूगा ओ उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि आग ठंडी होने पर सूरदास रा को उलट पलट कर क्या खोज रहा था, तो यह अपने जो पेसो की पोटली थी, जिसमें आपका लगबग 500 रुपीय था, उसको खोज रहा था, उप्सन नमर एक इसका करेक्ट आंतर होग अपने पेसो की पोटली, उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि सूरदास ने अपनी पोटली में कितने रुपे जमा किया थी, तो सूरदास ने अपने पोटली में 500 रुपे जमा किया था, उप्सन नमर एक इसका करेक्ट आंतर होगा 500, उसके बाद देखे, अगला कोश्चन आपका कहा है कि सूर्दास किस कायर को पूर्ण करने है तू रूपे एकटा कर रहा था तो सूर्दास अपने गया जाकर के अपने पुरवजों का पिंड़ दान करने के लिए रूपे को एकटा कर रहा था साथ साथ मिटवा की बिया के लिए और गाम में कुमा बनवाने के लिए अनिकि ये तीनों कारण था जिस वज़े से आपका सुर्दास पेसो को इकटा कर रहा था इस वज़े से इस कोशिशन का करेक्ट अंतर होगा ओप्सन नमर साथ ये सभी उसके बाद देखे अगला कुशिशन आपका क्या है कि जोपड़ी के जले हुए फूस की राक नहीं थी बलके ये सुर्दास की खाली अस्तान की राक थी तो ये सुर्दास की अभी लासाओं और ने की इच्छाओं की राक थी तो इसके कुशिशन का करेक्ट अंतर होगा ओप्सन नमर दो अभी लासाओं उसके बाद दीखे अगला कुशिशन आपका क्या है कि सुर्दास को किस बात का दुख था तो सुर्दास को रुप्यों की पोटली खोजाने का दुख था option इसका character उंत्रूगा रूपियों की पोर्टली खोजाने का जभोपडी जल जाने का इसे दुख्नी था अपने उम्र भर की कमाई से सूर्दास कोण से इच्छा पूरी करना चाहता था तो अभी मैंने आपको बताया मिठुबा की विया करना चाहता था गया जाकर के पिंड़ दान करना चाहता था और गाव में कुमा बनवाना चाहता था तो इस कोशन का करेक्टर अंतरों का उप्रूकत सभी उसके बाद देखे अगला कोशन आपका क्या है कि चुला ठंडा किया होता तो दुस्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता यह कतन किसका है तो यहा कतन यहां पर नायक नाम का है और अप्सन नमर एक इसका करेक्टर अंतरों का नायक राम का उसके बाद देखे अगला कुशन आपका क्या है कि जगधर को किस ने बताया कि उसने सूरदास की जोपड़ी जलाई और उसकी पोटली ले ली तो यह आपका भेरो ने बत नायक राम का नायक राम का है कि जगधर को किस ने बताया कि पोटली वहरो के पास है तो यह जगधर बताते हैं option number 1 कि इसका correct answer का जगदर उसके बाद देखे अगला कुशन आपका क्या है कि वेरों के पास पोटली होने की बात सुनकर सूर्दास ने जगदर से क्या कहा तो सूर्दास ने जगदर से यह कहता है कि यह पोटली मेरी नहीं है ठीक है तो इस कुशन का correct answer का option number 3 पोटली और पैसा उसका नहीं है अनिकी सूर्दास का नहीं है यह सूर्दास कहता है उसके बाद देखे अगला कुशन आपका क्या है कि सूर्दास क्या सोच कर जगदर से अपनी आर्थी खानी को गुप्त रखना चाहता है तो वह यह सोच करके अपनी आर्थी खानी को गुप्त रखना चाहता है अनिकी किसी को नहीं बताना चाहता है क्योंकि उसे लज्जा होगी कि विकारी इतना पैसा जमा किसे कर लिया ठीक है तो इस कोशन का correct अंतरो का option number 2 धन जमा करना विकारी के लिए लज्जा की बात है इस वज़े से उसके बाद देखे अगला कुशन आपका क्या है कि सच्चाई सुनकर सुवागी वापस भेरों के पास जाने का निर्ने क्यों लेती है तो इसलिए जाती है क्योंकि वह सूरदास की पोटली पाकर उसे वापस लोटाना चाहती थी इस वज़े से उसके बाद देखे अगला कुशन आपका क्या है कि रोते हुए मिटवा को घिसु क्या करकर चड़ाता है तो रोते हुए मिटवा को घिसु या करकर चड़ाता है कि थूम खेल में रोती हो उसके बाद देखे अगला question आपका क्या है कि तुम खेल में रोती हो या कथन किसका है तो या कथन आपका घिसू का है option नमरे किसका correct रोगा अगला question देखे आपका क्या है कि रोणा छोड़कर सूर्दास उठ खड़ा हुआ और विजे गरुम में दोनों हातों से किया उड़ाने लगा तो ये राक की धेर को उड़ाने लगता है option नमरे 3 इसका correct रोगा राक के धेर को उसके बाद देखे अगला question आपका क्या है कि मिठुआ ने जब पूशा की कोई जोपड़ी को 100 लाक बार जला दे तो सूर्दास ने उसे क्या उतर दिया तो वह कहता है कि हम जोपड़ी को 100 बा और दोगा अब देखे इसके जो आपका second chapter है आरोहन जिसके लेखा का नाम है संजीव उसके कोशन को या पर हम लोग देखते हैं ठीक है तो देखे पहला question आपका क्या है कि आरोहन निम्न में से क्या है तो आरोहन आपका एक कहानी है option नमरे 3 इसका correct रोगा कहानी उसके और अपने गाउं वापस लोटा था तो वह अपने 11 साल के बाद अपने अपने गाउं वापस लोटा था option नमरे 3 का रोगा 11 वर्स उसके बाद देखे अगला question आपका क्या है कि रूप सिंग के गाउं का नाम क्या था? तो रूप सिंग के गाउं का नाम माही था, उप्शन नमर 14 का करेक्ट आंतर हो जाएगा माही, उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि रूप सिंग को लग रहा था कि अधी, किसी ने उससे पूशा कि वह इन 11 साल उसने क्या किया, तो वह क्या जबाब देगा, या सोच कर वह किस भावना से गरसित था, तो वह जिजग की भावना से गरसित था, या सोच करके, उप्शन नमर 14 का करेक्ट आंतर होगा जिजग, उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि माही किस गाम से पहले पढ़ने वाला गाम है, तो माही आपका सरंगी गाम से पहले पढ़ने वाला गाम है, उप्शन नमर 14 का करेक्ट आंतर होगा सरंगी, उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि उड़े हुए नीले रंकी पाड़ी, पतलूल और स्लेटी स्वेटर पन्ने, तथा अपने चेहरे पर मासुमित बोटोरे, एक सूपी नदी को अभागीन का है, उप्शन नमर 14 का करेक्ट आंतर होगा सूपी नदी, उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि ज्यादा चोड तो नहीं लगी भुलिया, इस कथन से भूप सिंग के किस चारितरिक विसिस्ता का पता लगता है, तो इस कथन से सने सिल, आपका सारितरिक विसिस्ता का पता लगता है, उप्शन नमर 1 किसका करेक्ट आंतर होगा सने सिल, उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है, कि पेट के लिए क्या क्या नहीं करना पड़ता, यह कथन रूप सिंग ने किसके लिए कहा है, तो यह कथन किसने भूप सिंग और सेला का पुत्र था, option number 1 कि इसका correct आन्तलरोगा, भूप सिंग और सेला का। उसके बाद देखे अगला कुछन आपका क्या है कि महिब क्या करता था तो महिब आपका गोड़े पर लोगों को ढोने का काम करता था और इसके पिता कोण थे तो इसके पिता राम सिंग थे उप्सन नमर तीन इसका करेक्ट आंतरोगा राम सिंग उसके बाद देखे अगला कुछन आपका कहा है कि बस्पन में रूप सिंग ने अपने बड़े भाई भूप दादा को पहाडी पर धाका देकर क्यों गिरा दिया था तो इसलिए गिरा दिया था क्योंकि भाईया के हाथ की पकड़ से छुटकारा पाने के लिए ठीक है उप्सन नमर दो इसका करेक्ट आंतरोगा उसके बाद देखे अगला कुछन आपका कहा है कि रूप सिंग के इलाके की छेत्रिय भासा निमन में से कौन से थी तो रूप सिंग के इलाके की छेत्रिय भासा गड़वाली था उप्सन नमर एक इसका करेक्ट आंतरोगा उसके बाद देखे अगला कुछन आपका कहा है कि रूप सिंग को प्रवता रोहन संस्थान से कितनी तंखवा मिलती थी तो रूप सिंग को प्रवता रोहन संस्थान से आपका 4,000 रुपिय की तंखवा मिलती थी अनि कि विवेतन मिलता था 4,000 रुपिय का ओप्सन नमर एक इसका करेक्ट आंतरोगा उसके बाद देखे अगला कुछन आपका क्या है कि त्रीलोग सिंग कौन था त्रीलोग सिंग को प्रवता रोहन संस्था के बारे में जानकर या आस्षर हुआ कि सरकार पहाड़ों में चड़ने की भी तंखवा देता है ठीक है अगला कुछन देखे क्या है कि इस कहानी से भूप दादा का चरित्र चितरन किस पकार क्या गया है तो इस कहानी में आपका भूप दादा का चरित्र चितरन आपका ये आपका आत्म विवस्वासी की रूप में विक्या गया है प्रिसर्मी की रूप में विक्या गया है और चुष्टिले तथा पुर्तिले की रूप में भी क्या गया है अनिकि इस question का correct अंतर हो जाएगा आपका option नमर 4 उपर्यूक्त सभी अनिकि ये सभी के रूप में आपका भूप दादा का चरित रिचितरन क्या गया है ठीक है उसके बाद देखें अगला question आपका क्या है कि रूप सिंग पहाड पर चड़ना सिखने के वावजूर भूप सिं का correct अंतर हो का option नमर 4 दो और 3 दोनो उसके बाद देखें अगला question आपका क्या है कि भूप सिंग को हिमांग पहाड पर आकर क्यों बसना पड़ा तो भूप सिंग को हिमांग पहाड पर आकर इसलिए बसना पड़ा क्योंकि मलबे में मकान खेत माबाप धस जाने के कारण ने ऐसा क्यों का तो भूप दादा ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि बर्पवारी के कारण उनका मकान खेत माबाप सब दस गए थे साथे साथ 10-10 किलोमेटर तक घसाब हुए थे और बहुत ही अधिक तबाई हुई थी रास्ते बदल गए नदियां बदल गए थी अंदिकि य इस बज़े से भूप दादा ऐसा कहते हैं कि वही पहाड कवर बन गया सबका तो इस कोशन का करेक्ट नातर होगा ऑप्सन नमर चार उप्रयुक्त सभी उसके बाद देखिए अगला कोशन आपका क्या है कि सेला किसकी पतनी थी तो सेला भूप सिंग की पतनी है ऑप्सन नम चार इसका करेक्ट नमर चार जो कि उसकी पतनी थी ठीक है उसके बाद देखिए अगला कुशन आपका क्या है कि आरोहन कहानी में इस्तरियों की कैसी परस्तुत की गई है तो इस कहानी में आपका एश्थ्यों की मेहलाओं की शभी आपका दिंगी इस्तिती सरल जीवन से ल छिला दवारा भूप सिंगू की खेती में सहयता नहीं कर पाने के कारण भूप सिंग के दवारा किसी ओर से साधी कर लेने पर तो सिला उसे सुपीन में कुददकर आत्मातया कर लेती नहीं, थ सोब देखे अगला कुछन आपका क्या है कि महीप ने भूप सिंग का घर क्यों छोड़ दिया था तो महीप ने भूप सिंग का घर इसलिए छोड़ दिया था क्योंकि वह अपनी मां की मिर्तिव का दोसी भूप सिंग को मानता था इस वह से option number 3, इसका correct और रोगा अब देखे अगला यहां से जो questions शूरूँता है यह अपका तिसरा chapter जो है विस्कोर के माठी जिसके लेखन के आपका विस्नात तिरपाठी इसका question को लोग देखते हैं ठीक है तो देखे पहला question आपका वही है कि विस्कोर की माटी के रचनाकार है तो विस्कोर की माटी के रचनाकार कोन है तो इसके रचनाकार आने कि इसके लेखा आपका विस्कोर तिरपाठी है option नमर दो इसका correct आंट रोगा उसके बाद देखे, अगला कुशन आपका कहा है कि विस्कोर की माटी में लेकक ने ग्रामी जीवन के किन पहलों को प्रस्तूत किया है तो यहां पे आपका गाउं का परेकिर्टिक प्रिविस इसको भी प्रस्तूत किया है, साथी साथ आपका ग्रामी जीवन से लिए, लोग का थायें और मानेताओं, साथी साथ जीवन में मा का अस्थान को भी प्रस्तूत किया है, अन्दे कि यह सभी को प्रस्तूत किया है, तो इसको उसन का correct आंट रोगा आपका option नमर्चार उप्रुकत सभी उसके बाद देखे, अगला कुछन आपका क्या है कि गाहों का जीवन किस पर निर्भर करता है, तो गाहों का जीवन प्रैकृतिक पर निर्भर करता है, option नमर्ए किस का correct आंट रोगा प्रैकृति, उसके पोरेग दोले के पोकर में कौन सा फुल फुलते थे तो पूरब टोले के पोकर में आपका कमल का फूलता था option number 2 इसका correct अंत्रों का कमल अगला question आपका क्या है कि कमल के पत्ते को क्या कहा जाता था तो कमल के पत्ते को आपका पूराइन कहा जाता था option number 3 इसका correct अंत्रों का उसके बाद देखे अगला question आपका क्या है कि अकाल के समय जाने वाले कमल के नाल अनिकी कमल ककडी को क्या कहा जाता था तो इसे आपका भसिन कहा जाता था option नमरे किसका correct अंत्रों का भसिन उसके बाद देखे अगला question आपका कहा है कि कोईया किसे कहते हैं तो कोईया आपका कुमूद के फूल को कहते हैं ऑप्शन में किसका क्रेक्ट आंतरोगा कुमूद की फूल को अगला कोश़्िट्स आपका क्या है कि सरद रीतु में कौन सा फूल फूलता है तो सरद रीतु में आपका हर सिंगार का फूलता है ऑप्शन उप्षेन के कौन से किरिया जड़ के चेतना उनने अनी मानव जनव लेने की 30 के बाद देखिए अगला कुशन आपका क्या है कि विस्कोर की माटी में लेकक ने किस अत्यासार की बात कही है तो इसमें आपका लेकक ने मा की दुद्ध पर छोटे भाई की कवजा की अत्यासार की बात कही है option number 3 इसका correct रंतरोगा उसके बाद देखे अगला question आपका क्या है कि लेकक ने बतक से किन की तुलना की है तो लेकक ने बतक से मा की तुलना क्या है option number 1 किसका correct रंतरोगा मा की उसके बाद देखे अगला question आपका क्या है कि इन में से कौन सा साफ जहीरिला होता है तो इनमें से आपका गेहमन साफ जिसे इंगरेजी में आपका फेंटारा का जाता है यह साफ बहुत ज़्यादा जहरीला होता है अगर किसी को एक बार काट लाए तो उसे बचाना मुझकी लेटिक है तो इस कुप्षिन का करेक्ट अंतरों का ओप्षिन नमर तीन गेहमन अनक पार हुआ है उसके बाद देखे अगला कुप्षिन आपका क्या है कि इनमें से कौन सा साफ दो मुऊ वाला होता हैasına है ऊपन्ट कि बार से हे और यह जाता हुआ है वादा ओनने इस Border को कि दो ने हो जाता है तो उसके खाट के पास निने कि इसके पास आपका जोने के पत्ते होते हैं थो निम के फूल होते हैं इसको रख दी जाते हैं तो इसको ऐसे का क्रेक्ट्ट Moviesột को था ने कि अगला कूशन कंदेने के साथ ही और क्या करते है तो यह आपका काम करता है option वोले एक कारेक्ट अंत्रोगा अगला question आपका क्या है कि ओर लू से बचने के क्या उपाई क्या जा सकता है तो गर्मी से फचने के कछ्चि-आम का पञ्णा पीना ये उपाई क्या जा सकता है साथ ये साथ आपका कपड़ों में प्याज का गाठ बानना से भी आपका उस्सी बता जा सकता है, और आम के लेप लगाने से भी आपका गरमी और लुसे बसने के यह आपका उपाय, तो इस mountain का अंत्रों हो के आपका कैबस, कि 10 वर्ष की उम्र में लेखक जिस यूपती की यूर आकरसित हुआ वह उसे कितने बड़ी थी तो वह उसे 10 वर्ष बड़ा था अनि कि जब लेखक 10 साल का था तो वह जिससे आकरसित हुआ था और रड़की आपका 20 साल का था ठीक है तो इस question का correct आंतो होगा option number 1 दानी के 10 वर्ष उसे बड़ा था उसके बड़ा देखिए अब यहां से आपका जो next chapter है और आकरी chapter है इस book का कि अपना मालवा खाऊ उजाड़ो सबेता में ठीक है तो इसके लेखक है आपका परवास जोसी आज रखेगा चलिए इसके question को देखते है तो देखिए इसका question है आपका कि अपना मालवा खाऊ उजाड़ो सबेता में किसकी रचना है तो यह किसकी रचना है तो यह आपका परवास जोसी की रचना है option number 1 कि इसका correct आन्सरों का परवास जोसी उसके बाद देखिए अगला कुशन आपका कै कि लेखक ने मालवा परदेश की किस विसिस्ता को रहांकित क्या है तो इस सेप्टर मेर लेखक ने मालवा परदेश की मालवा परदेश के मिटी नदियों का उदगम और विस्तार को रहांकित क्या है बताया है साथ ही साथ मालवा की लोगों की रहने और जिने के ढंग को भी यहाँपे रेखांकित की आया नीकी बताया है और मालवा के संस्कृति और बारिस के बारे में भी यहाँपे बताया है कि बारिस की स्ट्रकार से यहाँ आपका होता है तो इस question का correct नतीर होगा option number 4 उप्रुक्त सभी उसके बाद देखे अगला question आपका कहा है कि लेखा के अनुसार खाओ उजाडू सभेता का क्या तातपर है जीवन मुल्यों की परवा किये बिना विकास की अंधी दोड में सामील होना option number 2 उसका correct नात रोगा अगला question आपका कहा है कि अपना मालवा खाओ उजाडू सभेता में किस समस्या क्यों केंदर में रखा गया है तो यहां पर आपका यह समस्या है जल उल्ग प्रियावरण से समंदी समस्या option number 2 उसका correct नात रोगा अगला question आपका देखे कहा है कि अपना मालवा खाओ उजाडू सभेता में लेखक ने लोगों को किस के परती सचित किया है तो लेखक ने यहां पर प्रियावरण के विरास के परती सचित किया है option number 1 इसका correct नात रोगा प्रियावरण विरास उसके बाद देखे अगला question आपका कहा है कि लेखक प्रियावरण विरास का परमूख कारण किसे मानता है तो सहरों की यह प्लाइन मानता है इसको एक परमूख कारण मानता है लेकर कहाँ पे option number 2 इसका correct answer हो जाएगा सहरों की यह प्लाइन करना उसके बाद देखे अगला question आपका कहा है कि आदोने की विकास ने हमें किसे अलग कर दिया है तो आदोने की विकास ने हमें जल और जमीन से अलग कर दिया है option number 1 कि इसका correct answer होगा अगला question आपका देखे कहा है कि अब मालवा में वेसा पानी नहीं गिरता जैसा पहले गिरता था उसका कारण क्य कि लोग नर्मदा नदी को नदी नहीं बलकि क्या मांते थे तो यह नर्मदा को नदी नहीं मा की रूप में पूछते थे और उसके बाद देखे अगला कुछन आपका क्या है कि कितने सालों में इतना पानी बर्सा कि गांधी सागर के बांध के सबी फाटक खुलने पड़े त तो नदी का आपका सदा निरा रहना जीवन के सरोच का सदा जीवित रहना है ऑप्शन नमर दो इसका करेक्ट नत्रोगा सदा निरा उसके बाद देखे अगला कुछन आपका क्या है कि कौन यह समझता है कि वे ही पानी का परवन्दन जानते हैं और पहले जमाने के लोग इंजिनियर अगला कुछन देखे का है कि विक्रमा देते भोज मुंझ यह कहां की राजा थी तो यह आपका मालवा की राजा थी ऑप्शन नमर दो इसका करेक्ट नत्रोगा मालवा देखे यहां पर दो तो रिखा हो लेकिन विजए नेकर लिखा गया ठीक है तो यह आपको दोनों उपाई के थे उप्शन नमर 3 इसका करेक्ट नत्रोगा अगला कुछन देखे क्या है कि आज के इंजिनेरों ने क्या किया है जिसे नदी नाले सुकते जा रहे हैं तो यह आज की इंजिनेरों ने आपका तलाबों में गाद भरने का भर दिया है साथ बहुमीगत जल को बाहर निकाल लिया है इस होई से ठीक है तो इस कुछन का करेक्ट नत्रोगा उप्शन नमर 3 एक और दो दोनों उसके बाद देखे अगला कुछन आपका क्या है कि किस नदी को पार करने के लिए हाथी पर बेठना पड़ता था तो यह आपका हाथी पाल नदी को पार करन करेक्ट नत्रोगा अगला कुछन देखे आपके क्या है कि नदियों ने सवेता को जरम दिया लेकिन आज की सवेता नदियों को क्या बना रही है तो आज की सवेता नदियों को आपका गंदे पानी के नाले बना रही है ऑप्शन नमरी किसका करेक्ट नत्रोगा अपने बाहर की लाइबरेडी में सन 1878 से पानी के रेकोर्ड मुझूद है तो यह आपका नहीं दुनिया ओप्शन नमर तेनिस का करेक्ट आंतर होगा उसके बाद देखें अगला कुछ ना आपका क्या है कि अतीव दिश्टी वाले साल 1973 में कितने इंच बरसात हुई थी तो यह आप हाते हैं तो यह नदी को समाल नालेको और अपका तुलाब कर हेखने ज़िवjust करेक्ट आंतर होगा गरम हो रहा यह भी बताता है, सातीसा दुरूओं में जो जमी बरब है, वो पिघल रहा है, यह भी बताता है, और मोसम चकर का बिगड रहा है, यह भी बताता है, अनिकि यह सभी बताता है, option number 40 का करेक्ट रहोगा, यह सभी, अगला question देखे क्या है, कि वातावरण को गरम करने, वाली कार्बन डायोकसाइड, गेसों ने धर्ती के तापमान को कितना बढ़ा दिया है, तो यह 3 डिगरी सेल्सिस बढ़ा दिया है, option number 30 का करेक्ट रहोगा, अगला question देखे क्या है, और आकरी question आपका, कि कि किस देश ने कहा है, कि अपनी खाओ उजाड़ू, जीवन पंदिती से कोई समझोता नहीं करेगा, तो यह आपका America ने कहा है, option number 30 का करेक्ट रहोगा, अपर तो यहाँ पर मैं आपका, जो आपका अंतराल बूग था बच्छों, इसका मैंने यहाँ पर टोटल जितना भी 110 MCQ बन सकता था, यह मैंने सारा important MCQ आपको करवा दिया, अब इस book से कोई भी question आपके exam में पूछ जाता है, तो इससे आपका एक भी question बाहर नहीं जाएगा, उसके बाद जो आपका पहला book था, जिसमें आपका कविता भी है और कहानी भी है अंद्रा, उसके भी question मैं आपको करवा दूँगा, पहले कहानी section का करवाँगा, फिर उसके बाद आपका कविता section का सारा question करवाँगा, और सारा का इसका objective और subjective दोनों करवाँगा, ठीक है बसो इसका भी सब्जेक्टरी करवा दूँगा बस आपने चैनल से जुड़े रहे हैं चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब जरूट किजेगा इस वीडियो को दोस्तों में जाद से जाद से शेर किजेगा और आप लोग वीडियो को लाइक करना नहीं ठीक है तो चलिए मिलते नेक्स वीडियो में तब तक लिए जहिन जे भारत जुहार जार।